akhilesh Yadav ने लिया दलित ओबीसी के खिलाफ स्टैंड। क्या चुनाव तक ही सीमित है अखिलेश का पीडीए फार्मूला? अखिलेश नहीं चाहते दलित बिरादरी के बच्चे पढ़े लिखे। अखिलेश के स्टैंड पर भड़के दलित चिंतक। उत्तर प्रदेश के सरकारी स्कूलों में व्यवस्था सुधारने के लिए सरकार ने शिक्षकों के लिए डिजिटल अटेंडेंस का आदेश जारी किया, जिसके विरोध में पूरे प्रदेश के सरकारी शिक्षक प्रदर्शन पर उतर गए और सभी ने एक सुर में कुछ स्पेशल मांगे रखकर डिजिटल अटेंडेंस का बायकॉट किया। इस बायकॉट में शिक्षकों को पूर्व मुख्यमंत्री और सपा अध्यक्ष akhilesh yadav का साथ मिला। akhilesh yadav ने सरकार के इस फैसले को गलत साबित करते हुए शिक्षकों के समर्थन में इसे हटाने की मांग कर दी। शिक्षकों के विरोध से सरकार ने फैसलों को स्थगित कर दिया, जिसके बाद akhilesh yadav ने फिर लंबी चौड़ी पोस्ट कर शिक्षकों के समर्थन में महिमा मंडल लिखा और खुद को शिक्षक के परिवार का बताते हुए शिक्षकों का हमदर्द बताया। हालांकि akhilesh yadav की पोस्ट देख शिक्षक भले खुश हुए हों, लेकिन दलित चिंतक दिलीप मंडल ने अखिलेश पर करारा हमला बोलते हुए उन्हें गरीब और दलित विरोधी बता दिया। दिलीप मंडल ने कहा, सरकार के अच्छे फैसले की गर्भ में भ्रूण हत्या। इतना ही दिलीप मंडल ने फिर akhilesh yadav के नाम एक लंबी चौड़ी पोस्ट लिखी। मंडल ने लिखा, प्रिय akhilesh yadav जी, हर बैंक कर्मी अपनी ब्रांच में समय पर पहुंचता है, चाहे उनकी ब्रांच कितनी भी दूर दराज क्यों ना हो। रेलवे स्टेशन या पोस्ट बिहड़ जंगल में हो तो भी रेलवे कर्मचारी वही रहता है। सैनिक जहां ड्यूटी लगती है वहीं रहते हैं। पुलिस वाले जहां कहीं चौकी या थाना हो अक्सर वहीं रहते भी हैं। सिंचाई विभाग और जंगलात में भी यही होता है। प्राइवेट सेक्टर में तो आपको कहां होना है ये चॉइस ही नहीं है, जहां कंपनी ने कह दिया वही अंतिम बात है। पर यूपी के सरकारी स्कूलों के कुछ टीचर शहरों में रहकर दूर गांव के स्कूलों में ड्यूटी करना चाहते हैं या अपने गांव में रहकर ही कहीं दूर नौकरी करना चाहते हैं। जब अटेंडेंस लगाने की बात आती है तो विरोध में आंदोलन कर देते हैं। और देश में आप जैसे नेता हैं जो गरीब और खासकर एससी, एसटी और ओबीसी बच्चों का हित भूलकर चंद टीचर्स के साथ खड़े हो जाते हैं। ज्यादातर टीचर काम करना चाहते हैं, पर आप लोगों को इससे क्या? सरकारी स्कूलों में कौन पढ़ता है ये शायद आप नहीं जानते होंगे। आपके बच्चे तो विदेश में पढ़ते हैं। यूपी के गरीबों के प्रति मेरी हार्दिक संवेदना और शोक और आपको धिक्कार है। दरअसल यूपी में प्राइमरी और माध्यमिक शिक्षकों को लेकर जनता को परसेप्शन खराब है। जिनके पास कुछ भी आमदनी है वह अपने बच्चों को अच्छी सुविधाओं वाले सरकारी स्कूल के बावजूद ऐसे शिक्षकों के पास नहीं भेजना चाहते और फीस देकर भी टीने वाले स्कूल में भेज बच्चे के उज्जवल भविष्य की उम्मीद रखते हैं। ऐसे में सरकार ने परसेप्शन बदलने के लिए एक कड़ा फैसला लिया था, जिसके विरोध में शिक्षक लामबंद हो गए। akhilesh yadav ने भी शिक्षकों का साथ दिया। हालांकि पीडीए की बात करने वाले akhilesh yadav भूल गए कि सरकारी स्कूलों में पढ़ने वालों में दलित, ओबीसी और पुलिस वर्ग के बच्चे ज्यादातर हैं, जिनका भविष्य उन्हीं सरकारी शिक्षकों के हाथ में है।
लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि akhilesh yadav ने शिक्षकों के साथ इसलिए दिया क्योंकि पहली बात तो उनकी संख्या 6 लाख से भी ज्यादा है, ऐसे में उनके और परिवार के वोट मिलेंगे, साथ ही उनकी ड्यूटी चुनाव में लगती है। ऐसे में 2027 के चुनाव में शिक्षक वोट और सपोर्ट दोनों सपा को करेगा। Bureau report, NTTV BHARAT.